बढ़ते हुए पेट्रोल की प्राइस और पॉलिऊशन के चलते अगर आप एक इलेक्ट्रिक बाइक लेना चाहते हैं तो आपके पास कौन से कौन से आफसन्स है कौन सा इलेक्ट्रिक बाइक आपके लिए सही होगा आज के वीडियो पर हम बात करने वाले हैं इंडिया के परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे तो आज के वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा अगर वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा क्यूंगी ऐसे ही एलेक्ट्रीक वेहिकल से रिलेटेड सभी इंपोर्टेंट वीडियो आपको इवी इस्तान के यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएंगे तो नमबर पांच पे हम बात करते हैं कभीरा मॉबिलीटी से केम 4000 इलेक्ट्रिक बाइक के उपर इस इलेक्ट्रिक बाइक का एक सोडुम प्राइस की ब स्पीड की बात करें तो आपको 120 किलोमी्टर पर आवर का टॉप स्पीड देखने को मिल जाएंगे और इस इलेक्ट्रिक बाइक में आपको एक 4.4.0 किलोवाट आवर काект केैमिस्ट्री के साथ बाटरी पैख देखने को मिल जाएगा वास्ट चारजिंगा सुपोर्ट दे देखने को मिल जाएगा इको मोट पे इस इलेक्ट्रिक बाइक का रेंज है 150 किलो मीटर का देखने को मिल जाएगा इस इलेक्ट्रिक बाइक को 0-80% चार्ज करने में आपको 3 घंटे का टाइम लग जाएगा और फुली चार्ज करने में इस इलेक्ट्रिक बाइक को 5 आवर्स क ताइम लग जाएगा इसमें आपको fully digital instrument console देखने को मिल जाएगा आपको push to start button देखने को मिल जाएगा और इसके motor पे 3 साल की warranty देखने को मिल जाएगा और इसके battery पे भी आपको 3 साल की warranty देखने को मिल जाएगा नमबर चार पे हम बात करने वाले है ओबेन कमपनी से रोड इलेक्ट्रीक बाइक के बारे में इस इलेक्ट्रीक बाइक का लुक्स मुझे पार्सोनली काफी पसंद आता है इसकी एक सोडुम प्राइस की बात करे तो वो 1,49,999 रुपीज के आसपास में है इस इलेक्ट्रीक बाइक में आपको 187 किलो मीटर का रेंज देखने को मिल जाता है आपको 100 किलो मीटर पर आवर का टॉप स्पीड देखने को मिल जाता है 0 to 40 kmp जाने में इस electric bike को 3 second का time लगता है और 0 to 80% charge होने में इस electric bike को 2 घंटे का time लगता है आपको एक 4.4 kWh का LFE chemistry के साथ battery pack देखने को मिल जाता है जो की aluminium cover up है और IP67 rating के साथ में आता है इसके front और rear दोनों पे आपको disc brake देखने को मिल जाता है आपको एक 8 kWh का IPM SM belt drive motor देखने को मिल जाता है आपको fully digital console देखने को मिल जाता है mobile connectivity जाएसे features देखने को मिल जाता है इसके motor और battery दोनों पे आपको 3 साल की warranty भी देखने को मिल जाता है नमबर 3 पे बात करने वाले हैं टॉर्क कंपनी से kartos electric bike के उपर इस electric bike का एक sodium price की बात करें तो वो 168,000 रूपीज के आसपास में है इस electric bike में आपको एक 4.5 kWh का PMAC motor देखने को मिल जाता है इसकी top speed की बात करें तो आपको 105 km per hour का top speed देखने को मिल जाता है इस electric bike में आपको 180 km का range देखने को मिल जाता है इस bike को charge करने में आपको 5 घंटे का time लग जाएगा बट fast charging के थुरू आप इस electric bike को 0 to 80 सिर्फ 1 घंटे में charge कर पाओगे इसमें आपको एक 4 kWh का lithium ion battery pack देखने को मिल जाता है इसमें आपको rear और front दोनों पे ही disc brake देखने को मिल जाता है आपको alloy wheels, tubeless tire, keyless entry, fully digital console panel जैसे features देखने को मिल जाता है इसके motor और battery पे आपको 3 साल की या फिर 40,000 km की warranty देखने को मिल जाता है नमबर दो पे हम बात करने बाले है Revolt Company से RV 400 electric bike के उपर इस electric bike का एक sodium price की बात करे तो वो 1,30,000 रूपीज के आसपास में है और इस electric bike में आपको एक 3 kWh का mid drive motor देखने को मिल जाता है इस electric bike में आपको 3.24 kWh का एक removable lithium ion battery pack देखने को मिल जाता है इस electric bike में आपको 150 km का range देखने को मिल जाता है इसकी top speed की बात करे तो वो 85 km per hour की top speed तक चली जाती है इस electric bike को fully charge करने में 4.5 hours का time लग जाता है आपको front और rear दोनों पे disc brake देखने को मिल जाता है इस electric bike पे आपको artificial sound देखने को मिल जाता है जिसको कि आप आपके mobile के थुरू change भी कर पाओगे आप अपने mobile से ही इस electric bike को start कर पाओगे आपको इस electric bike पे alloy wheels, tubeless tire देखने को मिल जाता है इस electric bike पे आपको 5 years या फिर 75,000 km की warranty देखने को मिल जाता है नमबर 1 electric bike की बात करे तो नमबर 1 की position पे है ultraviolet F77 electric bike यह जो electric bike है इसकी pricing की बात करे तो वो 3.8 lakh से 5.5 lakh तक देखने को मिल जाता है इस electric bike में आपको 32 kilowatt का PMAC chain drive motor देखने को मिल जाता है इस में आपको 10.3 kilowatt hour का lithium ion battery pack देखने को मिल जाता है इस electric bike में आपको 310 kilometer का range देखने को मिल जाता है इस electric bike की top speed की बात करे तो वो 152 kilometer per hour का देखने को मिल जाता है इस electric bike को 0 to 100 charge करने में 5 hours का time लग जाता है इस electric bike के front और rear दोनों जगा पे आपको disc brake देखने को मिल जाता है dual channel ABS देखने को मिल जाता है आपको push to start बटन देखने को मिल जाता है digital speedometer, odometer देखने को मिल जाता है इसके battery पे आपको 8 years या फिर 1 lakh kilometer की warranty देखने को मिल जाता है इसमें आपको सभी smart features भी देखने को मिल जाता है जो की electric vehicles में होते है तो ये था top 5 best electric bikes in India की list अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो एक like जरूर कर दीजिएगा वीडियो को share कर दीजिएगा comment कर दीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा आप हम को follow कर सकते हैं Instagram और Twitter पे बहुत जल्दी लोटेंगे EV related नए वीडियो के साथ